wench film festival के तहत मुंबई में पहली बार Horrorfilmfestival का आयोजन किया गया, जिसमें देश और विदेश की 23 फिल्मों को तीन कैटेगरी में शामिल किया गया और हर कैटेगरी से एक सर्वश्रेष्ठ फिल्म का चयन किया गया। wenchfilmfestival के तहत आयोजित Horrorfilmfestival में तीन कैटेगरीज की शॉर्ट फिल्में शामिल थी। पहली कैटेगरी bloodthirsty में 40 मिनट से अधिक अवधि वाली फिल्में शामिल की गई। दूसरी कैटेगरी elvis में 10 मिनट्स की सात फिल्में और तीसरी कैटेगरी dwarf में 10 मिनट से 40 मिनट की 12 शॉर्ट फिल्में शामिल की गई। इस दौरान tumbbad की विशेष स्क्रीनिंग भी रखी गई थी। Horrorfilmfestival की शुरुआत मिशेल गर्जा सेरवर की फिल्म hueserathebobewoman से हुई और समापन एलिस वेडिंग की फिल्म the nightmare से हुआ। bloodthirsty कैटेगरी में 40 मिनट से अधिक की श्रेणी में चार फिल्मों को शामिल किया गया, जिसमें 53 मिनट की स्पेनिश भाषा में बनी film hueserathebobewoman, दूसरी फिल्म the nightmare है, तीसरी 53 मिनट की जर्मन फिल्म रप्चर और चौथी एक घंटे 10 मिनट की इंग्लिश फिल्म honeycomb शामिल थी। इस चारों फिल्मों में से मिशेल गर्जा सेरवर के निर्देशन में बनी film hueserathebobewoman को सर्वश्रेष्ठ फिल्म चुना गया। elvis कैटेगरी में 10 मिनट की अवधि वाली सात शॉर्ट फिल्में शामिल थी, जिसमें 7 मिनट की मलयालम फिल्म kalirathi, 9 मिनट की English film knitonestabtwo, 5 minute की इंग्लिश फिल्म वोल्फ विजल, 6 मिनट की इंग्लिश फिल्म hekseticphase, 8 मिनट की इंग्लिश फिल्म sakar, 5 मिनट की शॉर्ट फिल्म furia और 7 मिनट की English film ittakesavillage शामिल थी। इस कैटेगरी में एलिसन पिरसे की short film knitonestabtwo को सर्वश्रेष्ठ फिल्म चुना गया। तीसरी कैटेगरी dwarf में 10 मिनट से 40 मिनट की 12 शॉर्ट फिल्में शामिल की गई, जिसमें 16 मिनट की इंग्लिश और स्पेनिश भाषा की film thespotboy, 23 minute की बंगाली फिल्म आलो the light, 21 minute की English film threewaystodinewell, 34 minute की लालनाथ सॉन्ग, 15.34 मिनट की Hindi film theastronautandhisparrot, 14 minute की Korean film abnormalprimetime, 17 minute Polish भाषा की growing व अन्य फिल्में शामिल थी। इस कैटेगरी में निर्देशक अगाता विएजोरेक की फिल्म growing को सर्वश्रेष्ठ फिल्म चुना गया। Horrorfilmfestival का आयोजन मुंबई के harkatstudio और वेदा फैक्ट्री में 10 मार्च से 20 मार्च तक किया गया, जिसमें इस फेस्टिवल में शामिल सभी 23 फिल्मों में से कुछ फिल्मों की वर्चुअल स्क्रीनिंग और कुछ फिल्मों की फिजिकल स्क्रीनिंग रखी गई थी। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।